नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk with rk में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं आपके लिए railway group D के लिए जो है प्रैक्टिस सेट। और ये आपको बता दें कि प्रैक्टिस सेट छः है, अभी तक हम लोगों ने पाँच प्रैक्टिस सेट क्या किया है, कंप्लीट कर लिया है। देखिए, railway group D का जो परीक्षा भी होने वाला है उसके दृष्टिकोण से इस टेस्ट को हम लेकर के आ रहे हैं और सारे प्रश्न इसमें जो है gk के हैं और ये इंपॉर्टेंट भी हैं, ठीक है। तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं पहला प्रश्न से। देखिए, पहला प्रश्न क्या है कि दक्षिण अफ्रीका से किस वर्ष गांधी जी भारत आए? तो देखिए, इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ये, 1915 ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका से भारत जो है गांधी जी लौट करके आ गए थे, ठीक है। सही उत्तर 1915 हो जाएगा। दूसरा प्रश्न, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गीतांजलि किसका संग्रह है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपको दो प्रश्न याद रखना है। एक पुस्तक का नाम है गीतांजलि, जिसको किन्होंने लिखा है, रविंद्रनाथ टैगोर ने। लेकिन ये जो गीतांजलि है इसमें क्या लिखा गया है, तो इसमें जो है कविताओं का ये संग्रह है, ठीक है। क्या है, कविताओं का संग्रह है, ठीक है, समझ गए। चलिए अगला प्रश्न देखिए, साइमन कमीशन के बहिष्कार करने का कारण क्या था? देखिए 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था और यहाँ पे भारत में इसका बहिष्कार किया गया था। और इसका मुख्य कारण बहिष्कार करने का क्या था, तो यह था कि यह कमीशन भारतीयों द्वारा सरकार बनाने की योग्यता को परखने हेतु था, किंतु इसमें कोई भी भारतीय नहीं था। देखिए, सरकार जो है भारतीय द्वारा बनाने का एक मतलब कि एक तरह से योग्यता परखने के लिए था, लेकिन भारत का किसी भी सदस्य को इसमें शामिल नहीं किया गया था, इसीलिए साइमन कमीशन को बहिष्कार किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के लेखक कौन है? किताब का नाम क्या है, इंडिया विंस फ्रीडम। और इस पुस्तक को लिखने वाले जो व्यक्ति हैं वो है मौलाना अबुल कलाम आजाद। सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका है, कौन प्रथम यूरोपियन था जिसने भारत में समुद्री मार्ग खोजा? तो देखिए, यूरोपियन व्यक्ति जिन्होंने समुद्री मार्ग जो है भारत में खोजा वो था पुर्तगाली। सही उत्तर ऑप्शन ये हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, किसने हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी? तो देखिए, हरिजन सेवक संघ की स्थापना करने वाले जो व्यक्ति थे वो थे महात्मा गांधी। सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, महात्मा गांधी ने हरिजन सेवक संघ की स्थापना करी थी। अगला प्रश्न देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसकी जो स्थापना हुई थी वो 1600 ईस्वी में हुई थी, ठीक है। कब हुई थी? 1600 ईस्वी में। अच्छा देखिए, यहाँ पे 1600 एडी लिखा हुआ है, एडी का मतलब कि देखिए ईस्वी हो गया, ठीक है। और अगर यदि बीसी लिखा रहा था, ठीक है, बीसी, बीसी का मतलब हो जाता है ईसा पूर्व, यानी कि गौतम बुद्ध वाले समय में ईसा पूर्व कहलाता था और ये सब जो है ईस्वी कहलाता है। तो एडी और बीसी मतलब समझ गए। चलिए प्रश्न क्या था, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1600 ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न आपका है, किस गवर्नर जनरल का नाम सहायक संधि के साथ जुड़ा हुआ है? तो देखिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ये वेलेजली जो है, इनका नाम जो है सहायक संधि के साथ में जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न आपका है, किसने वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी? तो देखिए वेदांत कॉलेज की स्थापना करने वाले जो व्यक्ति थे वो थे राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय ने वेदांत कॉलेज की स्थापना किया था। अगला प्रश्न आपका है, फिनलैंड का शासकीय मुद्रा क्या है? यानी कि जो फिनलैंड देश है वहाँ की जो मुद्रा है, जो करेंसी है, वो कौन सी करेंसी वहाँ पे चलती है? तो वहाँ पे चलती है यूरो, ठीक है। यूरो जो है ये फिनलैंड की शासकीय मुद्रा है। और देखिए अगला प्रश्न आपका है, प्योंगयांग किस देश की राजधानी है? तो देखिए जगह का नाम है प्योंगयांग, ठीक है। और ये जो है एक बहुत ही एक तरह से कह सकते हैं शक्तिशाली देश कह सकते हैं इसको। प्योंगयांग जो है उसकी राजधानी है और इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उत्तर कोरिया। दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया का नाम आप लोगों ने सुना ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये फेमस रहता है हमेशा। तो देखिए प्योंगयांग जो है वो उत्तर कोरिया की राजधानी है, समझ गए। तो दोस्तों आपसे हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे थोड़ा सा वीडियो को रोक करके कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और क्या करना है, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना है, ठीक है। बगल में जो आपके बन के आएगा। क्यों हम इतना करने बोल रहे हैं, क्योंकि देखिए इसमें हम लोग जो है group d का सेट देखते रहेंगे और ये सेट छः है। अगला सेट देखने के लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करिएगा तो नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पे दिखेगा, जहां से आप यहाँ पे टेस्ट लगा सकते हैं, समझ गए। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए। अगला प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राज्य अमेरिका एक राज्य नहीं है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन चार यहाँ पे दिए गए हैं, इसमें से संयुक्त राज्य अमेरिका एक का एक राज्य जो है नहीं है, वो कौन सा है? तो वो है आपका अटलांटा। ये जो है संयुक्त राज्य अमेरिका का एक राज्य नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, अनुसूचित जातियों के लिए लोकसभा में कितनी सीटें आरक्षित हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। तो देखिए अनुसूचित जातियों के लिए जो लोकसभा यानी कि संसद, समझ गए ना, वहाँ के उसके लिए जो है सीटों की आरक्षण किया गया है अनुसूचित जाति के लिए, और इसमें टोटल सीटों की संख्या आपका है सैंतालीस, फोर्टी सेवन सीट, ठीक है। कितना? फोर्टी सेवन, ठीक है। इतना अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण किया गया है। देखिए अगला प्रश्न जो आपका है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है? तो अनुसूचित जाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित है, ये है आपका 84, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, सदन के अधिकार और विशेषाधिकार, कोई भी जो सदन है उसका अधिकार और विशेषाधिकार उसकी समितियों और सदस्यों के अभिरक्षक होते हैं। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, पीठासीन अधिकारी जो होते हैं सदन का अधिकार और विशेष विशेषाधिकार का क्या करते हैं, अभिरक्षक होते हैं।
अगला प्रश्न आपका देखिए फिफ्टीन नंबर प्रश्न की निम्नलिखित नियुक्तियों में से कौन सी भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, राज्यों के राज्यपाल, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, लोकसभा के अध्यक्ष या फिर कैबिनेट सचिव। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका लोकसभा का अध्यक्ष। ये जो लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं इनका क्या है, राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति नहीं की जाती है, समझ गए। चलिए बाकी राज्यपाल का नियुक्ति वगैरह क्या होता है, राज्य ये राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न, प्रधानमंत्री सहित मंत्रिमंडल में मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के आ, से अधिक नहीं हो सकती। तो इस प्रश्न को समझ गए। देखिए प्रधानमंत्री सहित जो मंत्रिमंडल, जैसे कि मोदी मंत्रिमंडल भी है, वहाँ की जो कुल मंत्रियों की जो संख्या है वो लोकसभा के जितने सदस्य होते हैं उसका कुल संख्या के से कितने प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती है, तो हो जाएगा पंद्रह प्रतिशत। ठीक है, पंद्रह प्रतिशत जो टोटल जो संसद होते हैं उसमें से क्या है कि पंद्रह प्रतिशत से अधिक जो है मंत्री नहीं बन सकते हैं, समझ गए। तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, एक सतर्कता के दृष्टिकोण से सरकारी संगठन के निर्माण कार्यों के तकनीकी लेखा परीक्षा के कार्य को, को होते हैं सौंपा गया है। तो देखिए कोई भी जो होता है एक सतर्कता के दृष्टिकोण से यानी कि सुरक्षा के दृष्टिकोण से सरकारी संगठन के जितने भी कार्य निर्माण कार्य होते हैं उसका तकनीकी लेखा परीक्षा के कार्य जो होते हैं वो किसको सौंपा जाता है, तो वो सौंपा गया है यहाँ पर भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। सही उत्तर ऑप्शन ये हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका है, लोकपाल एक संस्कृत शब्द है, हिंदी में जिसका क्या अर्थ होता है? तो इसका सही अर्थ होता है हिंदी में लोगों की देखभाल करने वाला। लोकपाल का क्या मतलब होता है? लोगों की देखभाल करने वाला हिंदी में इसका अर्थ होता है, जबकि ये एक संस्कृत का वर्ड है। अगला प्रश्न आपका है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक जिसको नाबार्ड कहा जाता है, N A B A R D, ठीक है, नाबार्ड द्वारा प्रदान किए जाने वाले कृषि ऋण की अधिकतम अवधि क्या होती है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा पंद्रह वर्ष। जो नाबार्ड द्वारा जो जो कृषि लोन जो प्रदान किए जाते हैं उसका अधिकतम अवधि पंद्रह साल तक हो सकता है, ठीक है। खाद्य तेल निम्नलिखित में से किससे निकाला जाता है? तो देखिए जो खाद्य तेल होते हैं वो किससे निकाला जाता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी राई से। देखिए भांग खाइएगा तो नशा चढ़ जाएगा, कपास खाने वाला चीज़ नहीं है, और रतन जोत ये सब क्या है, इससे तेल नहीं निकाला जा सकता, आपका राई से निकाला जाता है। किससे? राई से निकाला जाता है, ठीक है, सरसों। अगला प्रश्न देखिए, भारत में सिंचाई के निम्नलिखित तरीकों में से कौन सा अधिक प्रचलित है? पहला ऑप्शन आपका है झीलों से सिंचाई, दूसरा ऑप्शन है कुएं से और ट्यूबवेल से जल, ट्यूबवेल से जल सिंचाई, या तीसरा है टैंक से सिंचाई, या फिर चौथा है आ, आ, मल जल से सिंचाई, ठीक है। तो देखिए सबसे अधिक जो यहाँ पे सिंचाई के लिए जो प्रयोग होता है, जो प्रचलित है, वो आपका है कुआं और ट्यूबवेल से सिंचाई, ठीक है। कहीं भी जगह पर एक कुआं खोद दिया गया और यहाँ पे चारों चारों साइड में खेत है, खेती हो रहा है, यहाँ से पानी क्या है निकाला जाता है, या फिर बोरिंग करवा करके ट्यूबवेल लगवा करके खेती किया जाता है।
बाईस नंबर प्रश्न है, कृषि मंत्रालय द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य सब्जी उत्पादन में सबसे ऊपर है? तो देखिए सबसे अधिक जो सब्जी का उत्पादन होता है वो पश्चिम बंगाल में होता है। सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के कौन से राज्य में सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र है? तो देखिए भारत का सबसे अधिक जो सिंचित क्षेत्र है वो आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है। क्या है? उत्तर प्रदेश सबसे अधिक सिंचित क्षेत्र है, ये ध्यान रखिएगा ये सब चीज़ों को। और देखिए यहाँ पर जो आपका अगला प्रश्न है, करो या मरो का नारा किस आंदोलन में दिया गया था? और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। तो करो या मरो का जो नारा है ये किस आंदोलन के दौरान जो है दिया गया था, ठीक है। तो ये आपको आंसर जा करके कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट करना है, ठीक है, समझ गए। तो देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर कर पाते हैं। और अगला वीडियो देखने के लिए आपको सिंपल क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल को। Thank you.